आप सभी साथियों को मेरा नमस्कार। दोस्तों, आपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, अब प्रमोशन के बाद होंगे बेसिक शिक्षकों के तबादले, अनुमोदन पर अटक गई गाड़ी। तो दोस्तों, ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि शिक्षकों के सबसे पहले प्रमोशन होंगे, उसके बाद तबादले किए जाएंगे? एक आदेश के क्रम में हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे, वीडियो में आगे बने रहिए। फिलहाल आइए इस समाचार को सबसे पहले देख लेते हैं। बेसिक शिक्षकों के जिले के भीतर तबादले का इंतजार अभी और लंबा खींचेगा। विभाग ने शिक्षकों के प्रमोशन की प्रक्रिया पूरी करने के बाद तबादले की वकायत शुरू करने का फैसला किया है। प्रमोशन के लिए जिलों से जानकारियां मांगी गई हैं। जिले के भीतर बेसिक शिक्षकों के तबादले कई सालों से लटके हुए हैं। पिछले साल जुलाई के आखिर में शासन ने तबादले की प्रक्रिया शुरू करने के आदेश जारी किए थे। आदेश में निदेशालय से 10 दिन के भीतर ऑनलाइन आवेदन सहित तबादले की पूरी समय सारणी तैयार कर प्रस्ताव देने को कहा गया था। हालांकि यह मियाद बीत गई है। इसी बीच हाईकोर्ट ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के तहत मेरिटोरियस रिजर्व कैटेगरी के 4000 शिक्षकों को मनचाहे जिलों में तैनाती देने के आदेश दे दिए। इसके बाद बेसिक शिक्षा विभाग ने तबादले की प्रक्रिया शुरू करने की वकायत आगे बढ़ी और एमआरसी अभ्यर्थियों की काउंसलिंग में जुट गया। तब यह दावा किया गया कि एमआरसी के समायोजन के बाद जिलों के अंदर तबादले शुरू किए जाएंगे। हालांकि दावा जमीन पर नहीं उतर पाया और साल बीत गया। सूत्रों के अनुसार शासन से तबादले की हरी झंडी मिलने के बाद इसकी पूरी प्रक्रिया तय कर अनुमोदन के लिए प्रस्ताव भेजा गया था। इसे अंतिम अनुमोदन के लिए सीएम कार्यालय भेजा गया। वहां से कुछ बिंदुओं पर स्पष्टीकरण मांग लिया और प्रक्रिया रुक गई। अब विभाग ने सभी जिज्ञासाओं का समाधान कर संशोधित प्रस्ताव भेजा है, जिस पर मुहर लगने की उम्मीद है। इसके बाद आदेश जारी होगा। विभाग ने इस बीच एक दशक से लटके शिक्षकों के प्रमोशन का प्रस्ताव भी आगे बढ़ा दिया है। प्रमोशन के बाद की स्थितियों के आधार पर तबादले की प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाएगी। पिछले महीने बेसिक शिक्षा निदेशालय ने शासन को बेसिक शिक्षकों के म्यूचुअल आधार पर तबादले का भी प्रस्ताव भेजा है। आवेदन वर्ष भर में कभी भी किए जा सकेंगे, लेकिन तबादले के आदेश छुट्टियों में जारी होंगे। इस प्रस्ताव पर अभी शासन से अनुमोदन और आदेश जारी होना है। तो दोस्तों, यहाँ पे महानिदेशक महोदय का इस संदर्भ में क्या कहना है, उनका स्टेटमेंट है, बेसिक शिक्षकों के प्रमोशन की कार्रवाई शुरू की गई है, इसके बाद तबादले की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। शासन स्तर से कुछ जानकारियां मांगी गई थी, उसे भेज दिया गया है, जल्द ही आदेश जारी हो जाएगा। विजय किरण आनंद, महानिदेशक स्कूल शिक्षा। तो दोस्तों, इस प्रकार से आइए हम एक आदेश के क्रम में समझाने की कोशिश करते हैं कि ऐसा क्यों कहा जा रहा है कि सबसे पहले प्रमोशन होगा और उसके बाद शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया प्रारंभ होगी। दोस्तों, ये जो पत्र अपनी स्क्रीन पे आप देख रहे हैं, महानिदेशक स्कूल शिक्षा श्री विजय किरण आनंद जी ने प्रमुख सचिव बेसिक शिक्षा सचिव उत्तर प्रदेश शासन को ये लिखा था और इसके आधार पर उन्होंने शिक्षकों के अंतः जनपदीय स्थानांतरण और समायोजन की प्रक्रिया प्रारंभ करने के लिए यहाँ पे अनुमति मांगी थी, जो कि चौदह दस दो हज़ार बाईस को ही इन्होंने पत्र लिखा था। लेकिन इस संदर्भ में दोस्तों आज की डेट तक शासन की तरफ से कोई भी पत्र जारी नहीं हुआ है और ना ही कोई अनुमति इस संदर्भ में दी गई है। इसलिए जब तक शासन की अनुमति नहीं मिलेगी तब तक शिक्षकों के अंतर्जनपदीय स्थानांतरण या समायोजन की प्रक्रिया प्रारंभ नहीं हो पाएगी। अब दोस्तों आइए दूसरा आदेश दिखाते हैं।
दोस्तों, ये जो आदेश है वो शिक्षकों के पदोन्नति के संदर्भ में है और हम आपको बता दें कि महानिदेशक महोदय ने अभी जस्ट इसके पूर्व जो हमने आपको आदेश दिखाया है वो शिक्षकों के समायोजन और स्थानांतरण के संदर्भ में शासन से अनुमति लेने के लिए महानिदेशक महोदय ने शासन को पत्र लिखा था, लेकिन उसका अभी तक कोई उत्तर नहीं आया है। लेकिन यहाँ पे हम आपको बता दें कि ये पदोन्नति के संदर्भ में ठीक उसी प्रकार का पत्र शासन को इन्होंने लिखा था और उसका प्रत्युत्तर आ चुका है। अपनी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, अवधेश कुमार तिवारी विशेष सचिव उत्तर प्रदेश शासन का ये आदेश है जो कि महानिदेशक स्कूल शिक्षा श्री विजय कल्याण जी के लिए दिया गया है। यहाँ पे अगर डेट की बात करते हैं तो उनतीस दिसंबर 2022 को यह आदेश मिल चुका है और यहाँ पे अनुमति दे दी गई है कि शिक्षकों के प्रमोशन किए जाएं। आप विषय की बात करें तो यहाँ देख सकते हैं, प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापकों के रिक्त पदों पर पदोन्नति के संबंध में यह आदेश निर्गत किया गया है और यहाँ पे नीचे की तरफ स्पष्ट तौर पर लिखा भी गया है। इस संबंध में मुझे यह कहने का निर्देश हुआ है कि प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापकों एवं उच्च प्राथमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापक एवं सहायक अध्यापकों के रिक्त पदों पर पदोन्नति के संबंध में वर्तमान में प्रावधानित व्यवस्था के अनुसार नियमानुसार कार्रवाई कराने का कष्ट करें तथा प्रकरण से संबंधित अभिज्ञ अधिकारियों को अपने स्तर से माननीय न्यायालय में प्रभावी पैरवी करने एवं अनुसरण किए जाने हेतु निर्देशित करने का कष्ट करें। भवदीय अवधेश कुमार तिवारी विशेष सचिव। तो दोस्तों, इस प्रकार से स्पष्ट है कि शासन की तरफ से यहाँ पे शिक्षकों की पदोन्नति के लिए तो अनुमति मिल गई है, लेकिन यहाँ स्थानांतरण और समायोजन की अनुमति अभी तक नहीं मिली है और उसका अभी इंतजार ही हो रहा है। तो स्वाभाविक है कि सबसे पहले यहाँ पर पदोन्नति की प्रक्रिया प्रारंभ होगी और स्थानांतरण और समायोजन की प्रक्रिया अनुमति मिलने पर ही हो पाएगी। तो इसीलिए इसी संदर्भ में ये न्यूज़ दिया गया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह के अपडेट से जुड़े रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल वाले ऑप्शन को निश्चित रूप से प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोज के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आपको मिलते रहें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।